हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में हम traffic inspector का एग्ज़ाम जो 22 अगस्त को हुआ है, आज ही हुआ है, आ, उसका सॉल्यूशन देखेंगे। ये सॉल्यूशन अभी या तो मुझे खुद पता है कुछ क्वेश्चंस के आंसर, या मैंने जो रिसर्च किए हैं उसके बेस पे ही है। अभी प्रोविजनल की आउट नहीं हुआ है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो इन केस अगर कोई क्वेश्चन गलत होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वैसे तो मैक्सिमम क्वेश्चन जो हमने कोशिश की है वो सही हैं, इन केस ऑफ एरर आप कमेंट कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है the Indus valley people worship, जो सिंधु घाटी के लोग थे वो किसकी पूजा करते थे? तो इसका जो राइट आंसर होगा हमारा option A, mother goddess. Mother goddess कौन थी इसमें? जो आपकी फर्टिलिटी की देवता भी थी। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। हमारा जो क्वेश्चन दूसरा सेकंड है वो है हमारा the Rigveda consist of how many hymns. आपको बताना है ऋग्वेदा में कितने सूक्त हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी टेन ट्वेंटी एट या एक हज़ार अट्ठाईस। ये आप सभी को ही पता होगा क्योंकि ये जनरली हम पढ़ते भी हैं और ये पूछा भी जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Gautam Buddha was brought up by. आपको बताना है जो गौतम बुद्ध थे उनका पालन पोषण किसने किया था। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन थ्री का option B Sanghamitra. Next question है who among the following accepted Jainism. आपको बताना है किसी ने, किस इनमें से किसी ने जैन धर्म को स्वीकार किया था। तो इसका जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य। जो हमारे बिंदुसार और अजातशत्रु थे इन्होंने आपके बुद्ध धर्म को एक्सेप्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was not a Saka ruler. आपको बताना है कौन सा शक शासक नहीं था। तो इसका जो राइट आंसर है क्वेश्चन फिफ्थ का वो है हमारा option B Menander. Next question है which was not a kingdom in ancient India. आपको बताना है कौन सा प्राचीन भारत में एक साम्राज्य नहीं था। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है हमारा option C Hampi. Hampi is the right answer. In which region of India was the Firdausi order of Sufism popular. आपको बताना है जो सूफीवाद था वो कौन से एरिया में बहुत ही मशहूर था या लोकप्रिय था। इसका जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी बिहार। देखते हैं हमारा next question, question number eight, Satavahanas belong to. आपको बताना है जो सातवाहन थे वो हमारे किससे संबंधित थे। तो इसका जो राइट आंसर है हमारा option A Andhra region.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Babur won the battle of Panipat mainly because of. आपको बताना है कि जो बाबर था उसने पानीपत का युद्ध किस कारण जीता था। इसको तो आप इसका एक जनरल आईक्यू देखें तो इसका जो राइट आंसर होगा हमारा option B, because of his military skills. देखिए उसके पास कैनन्स थी या तोपें थी, जिनके पास कैनन होगी या तोपें होगी उनका पलड़ा वैसे ही भारी होगा, क्योंकि जिसके पास गोला बारूद भी ज़्यादा होगा, ठीक है, उसके जीतने के चांसेस मैक्सिमाइज हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which Sikh guru laid the foundation of city of Amritsar. आपको बताना है किस सिख गुरु ने अमृतसर शहर की नींव रखी थी। तो इसका जो राइट आंसर है हमारा गुरु रामदास जी ने। और देखिए इन्होंने ही गोल्डन टेम्पल की नींव भी इन्होंने ही रखी थी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो सक्सीडेड मीर जाफर। आपको बताना है मीर जाफर का उत्तराधिकारी कौन था। इसका जो राइट आंसर है option D Mir Qasim. Gandhara school of art develop during the time of. आपको बताना है गांधार कल, कला शैली का किसके दौरान विकास हुआ था। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी कुशनास या Kushan. Fatehpur Sikri was founded by. आपको बताना है जो फतेहपुर सिकरी की स्थापना किसने की थी। देखिए बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, तो इसका आंसर आप सभी को पता होगा, option A is the right answer. Akbar ने फतेहपुर सिकरी की स्थापना की थी। Who was the author of Humayun Nama. आपको बताना है हुमायूं नामा का लेखक कौन है। देखिए बहुत बार पूछा जाता है, तो इसका जो राइट आंसर है हमारा option A Gulbadan Begum. Genghis Khan was, आपको बताना चंगेज खान कौन था या कहाँ का रहने वाला था, ठीक है, या कहाँ से आता था। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी मंगोल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixteen, Al Hilal newspaper was started by. आपको बताना है अल हिलाल समाचार जो पत्र था वो किसने प्रारंभ किया था या स्टार्ट किया था। तो इसका राइट आंसर होगा हमारा option A Abul Kalam Azad. Option is the right answer. Next question है हमारा, the slogan Inquilab Zindabad was first raised by. आपको बताना है इनकलाब जिंदाबाद का नारा सबसे पहले किसने दिया था। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी भगत सिंह। अगर अब इस क्वेश्चन में थोड़ा सा एक ट्रिक है, अगर यहाँ पर मान लो कहीं दिया होता कि हसरत मोहानी, हसरत मोहानी, ठीक है, तो जो एक्चुअल में इनकलाब जिंदाबाद का जो नारा था वो हसरत मोहानी जी ने दिया था। अगर आपको ये ऑप्शन में होता तो आपको हसरत मोहानी ही करना था। इन केस हसरत मोहानी नहीं है तो ये भगत सिंह ही हुआ, क्योंकि मैक्सिमम लोगों को जितना पता है कि भगत सिंह ही इनकलाब जिंदाबाद बोलते थे, उसी हिसाब से ये फेमस भी हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, uplift of backward classes was the main programme of the. आपको बताना है पिछड़े वर्गों का उत्थान किसका मुख्य कार्यक्रम था। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी सत्यशोधक समाज।
Vallabh Bhai Patel was born at, आपको बताना है जो वल्लभ भाई पटेल थे हमारे, उनका जन्म कहाँ हुआ था। इसका जो राइट आंसर है हमारा option D Nadiad. The Rowlatt Act led to, आपको बताना है जो रॉलेट एक्ट था उसका जो रिजल्ट हुआ था वो क्या था। तो इसका जो ऑप्शन है हमारा massacre at Amritsar, option B, जो हमारा उन्नीस सौ उन्नीस में जलियांवाला कांड हुआ था, यही हमारा रॉलेट एक्ट का परिणाम था। वो कैसे, देखिए इससे ऐसा हुआ था कि अब आपको मतलब किसी भी समय गिरफ्तार किया जा सकता है, आप पे कभी भी देशद्रोह का कानून लगाया जा सकता है, ठीक है। तो उसी के संबंध में लोग यहाँ जलियांवाला बाग में इकट्ठे हुए थे, ठीक है। तो जनरल डायर ने क्या किया कि उसने ऑर्डर दिया कि लोगों पर गोलियाँ चला दी जाएँ, ठीक है, और इस कारण ही बहुत से बेकसूर लोगों की जान चली गई थी, ठीक है। तो ये रॉलेट एक्ट की वजह से ही हुआ था, क्योंकि लोग उसी के बारे में चर्चा करने के बारे में वहाँ पर जुटे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following describe India as a secular state. आपको बताना है कि हमारा जो भारत को धर्म निरपेक्ष राज्य के रूप में कौन वर्णित करता है। तो हमारा option D preamble to the constitution, ये फंडामेंटल राइट्स या नाइन्थ स्केड्यूल या डायरेक्ट डायरेक्टिव प्रिंसिपल नहीं है। जो प्रीएम्बल थे, जो हमारा प्रीएम्बल में सेक्युलर वर्ड था वो हमारा 1976 में ऐड किया गया था। सोशलिस्ट भी आ, उसी टाइम इसमें ऐड किया गया था हमारे फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन में ही। और हमारे फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन को सॉरी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में ये ऐड हुआ था, और फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को ही हमारा मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। One third of members of Rajya Sabha retire after every, आपको बताना है कि राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य कितने आ, कितने साल बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो हमारा ऑप्शन बी सेकंड ईयर, हर दो साल बाद one third of Rajya Sabha members are retired. Next question है हमारा, the legislative powers are vested in the, आपको बताना है विधायक शक्तियाँ किसमें निहित होती हैं। तो हमारा इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी पार्लियामेंट में। The age of retirement of जजेस ऑफ हाई कोर्ट इज, आपको बताना है जो हाई कोर्ट के जज होते हैं उनकी जो सेवानिवृत्ति की आयु है वो कितनी है। तो इसका जो राइट आंसर है option A sixty two years, sixty five years की होती है हमारे सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस होते हैं उनकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which year were the first general election held in India. आपको बताना है भारत में सबसे पहले आम चुनाव किस वर्ष में होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है option D 1951 to 1952। The total number of schedules now in Indian constitution is, आपको बताना है भारतीय संविधान में वर्तमान में कितनी अनुसूचियां हैं। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी 12।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the state having the largest population of scheduled caste आपको बताना है अनुसूचित जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? ये हमारा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। इसकी पॉपुलेशन भी सबसे ज़्यादा है और यहाँ पर जो एससी है वो भी सबसे ज़्यादा है। The president of USA is elected after every, आपको बताना है जो अमेरिका का जो राष्ट्रपति होता है उसका चुनाव कितने साल बाद होता है? जैसे इंडिया में पाँच साल बाद होता है और यूएसए में चार साल बाद। Option B is the right answer. Which is regarded as the guardian of constitution of India. देखिए क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है और बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर होगा द सुप्रीम कोर्ट. यह क्वेश्चन कई बार ऐसे भी पूछा जाता है who is the guardian of fundamental rights, तो तभी हमारा द सुप्रीम कोर्ट ही राइट आंसर होगा। Who is elected by single transferable vote method in India, आपको बताना है कौन सा एकल हस्तांतरण मत पद्धति द्वारा निर्वाचित होता है, तो इसका राइट आंसर है हमारा option C president. Which is presided by a non member, आपको बताना है कौन सी अध्यक्षता गैर सदस्य द्वारा की जाती है, तो ये हमारा राज्यसभा का, क्योंकि हमारा जो वाइस प्रेसिडेंट होता है हमारा एक्स ऑफिशियो होता है चेयर आपका राज्यसभा का, ठीक है, तो हमारा option A is the right answer. आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में बताना who was the first chief election commissioner of India, Bharat का प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन था, तो इसका जो राइट आंसर है हमारा option C Sukumar Sen. Next question है from which language has the term democracy been derived, आपको बताना है डेमोक्रेसी किस भाषा से व्युत्पन्न हुआ या निकला है या बना है, ठीक है, तो हमारा जो ऑप्शन है A Greek. Who has termed constitution a sacred document, तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा option A doctor B Bhimrao Ambedkar, इन्होंने ही हमारे संविधान को पवित्र दस्तावेज कहा था। The joint sitting of both houses of parliament, both houses में आते हैं हमारे राज्यसभा और लोकसभा, तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आपकी लोकसभा और राज्यसभा की जो ज्वाइंट सीटिंग होती है उसको कौन, उसकी अध्यक्षता कौन करता है, तो उसका जो राइट आंसर है हमारा option C Lok Sabha speaker. Next question है if there is no sun the colour of sky would be, अगर सूर्य ही नहीं होगा तो आकाश का रंग क्या होगा, तो इसका जो राइट आंसर है option D none of these, जो होगा वो हमारा ब्लैक कलर हो जाएगा। The sea of tranquillity is on, आपको बताना है सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर है, तो इसका जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी चाँद पर या मून पर। The local time of place is known with reference to its, आपको बताना है कि जो हमारा किसी स्थान का स्थान, स्थान का स्थानीय समय उसके डैश से जाना जाता है, तो उसका जो हमारा राइट आंसर है हमारा लॉन्गिट्यूडनल पोजीशन या जिसे हम देशांतरीय स्थिति भी कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in the southern in the southern hemisphere the west westerlies blow from. आपको बताना है दक्षिण गोलार्ध में पछुआ पवनें बहती हैं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी नॉर्थ वेस्ट से, नॉर्थ वेस्ट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है the core of earth is known as. आपको बताना जो पृथ्वी का इनर पार्ट होता है जिसे हम कोर भी कहते हैं वो किस नाम से जाना जाता है। उसका जो दूसरा नाम है वो हमारा है barysphere. The volcanic region the ring of fire surrounds. आपको बताना है ज्वालामुखी क्षेत्र रिंग ऑफ फायर घिरा हुआ है। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी पैसिफिक ओशियन से। Which is a cold ocean current. देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत पूछे जा रहे हैं हर एग्जाम में, आपको या तो वार्म ओशियन करंट देखने को मिलेगा या कोल्ड ओशियन करंट देखने को मिलेगा। तो इसका राइट आंसर होगा हमारा option D Benguela current is the cold ocean current. Which is a tropical grassland. आपको बताना है इनमें से कौन सा उष्णकटिबंधीय घास मैदान है। तो हमारा जो राइट आंसर है option A savanna. Negroes of South West Africa are called. जो हमारे दक्षिण पश्चिम अफ्रीका के निग्रो हैं उन्हें क्या बोलते हैं? वो हमारे option B blacks. Namibia Namibia is the new name of. आपको बताना नामीबिया किसका नया नाम है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है हमारा option D South West Africa. Which is an archipelago. तो हमारा जो राइट, इसका जो राइट आंसर होगा कौन सा एक द्वीप में है, उसका है हम option C Philippines. The world's longest river is, ये तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, सभी को पता ही है, हम ऑप्शन ए नाइल या ऑप्शन जिसे जिसे कहते हैं हम नील नदी। आपको बताना है Khyber Pass is in which country. आपको बताना है खिब्बर पास जो हमारा है, या जैसे हम खिब्बर दर्रा भी कहते हैं, कौन से देश में? ऑप्शन डी पाकिस्तान में। Gondwana hills are located in which state. आपको बताना है गोंडवाना पहाड़ियाँ किस राज्य में है, तो ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में। Tungabhadra is the tributary of which river. Tungabhadra किसकी सहायक नदी है? तो इसका जो राइट आंसर है option D Krishna. Which city has the longest day in the month of June. आपको बताना है जून माह में सबसे लंबा दिन किस शहर का होता है? Option B Kolkata. Ranthambore is famous for, ये टाइगर सफारी भी है, तो इसका हम ऑप्शन होगा option A tiger. Srisailam hydro electric power project is on which river. तो इसका जो राइट आंसर है हमारा option C Krishna river.
आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है operation flood is related to, आपको बताना है ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है। तो इसको जो हमारा ऑपरेशन फ्लड हमारा है वो option B dairy development. Operation flood हमारा जनरली मिल्क से, या हमारा पूछ सकते हैं कि मिल्क से था या फिशरीज से था, तो हमारा जो ऑप्शन बी है वो हमारा सही आंसर होगा। The headquarter of O N G C is situated at, आपको बताना है हेडक्वार्टर ओ एन जी सी का कहाँ है। जितना मुझे पता है हेडक्वार्टर ओ एन जी सी का वो हमारा वसंत कुंज दिल्ली में है। तो अभी मुझे इतना पता नहीं है कि इनमें से किसमें है, बिकॉज जितना आंसर करेक्ट है वो दिल्ली है। अब प्रोविजनल आंसर की आने के बाद ही पता चलेगा कि उन-, इन्होंने किसको राइट आंसर माना है, बट जो आंसर होना चाहिए था वो हमारा दिल्ली होना चाहिए था। बार्टर ट्रांजैक्शन मीन्स, इसका जो आपको बताना है कि वस्तु विनिमय लेन देन का अर्थ क्या है। पुराने टाइम में ऐसा होता था कि अगर आपके पास दाल है तो आप उसको एक्सचेंज कर दोगे, जैसे चावल के साथ कर दिया आपने, ठीक है, तो आप मतलब वस्तु के, वस्तु के आदान पर, आ, आदान प्रदान करते थे, मतलब आप गुड्स को एक्सचेंज करते थे विद गुड्स। तो आपका जो ऑप्शन ए वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो स्टैगफ्लेशन इज डिफाइंड है, आपको बताना है स्टैगफ्लेशन क्या है। तो जिसका हमारा राइट आंसर है option B, high inflation, low growth and high unemployment. Next question है हमारा ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट मीन्स, आपको बताना है सकल राष्ट्रीय उत्पाद का क्या अर्थ है। तो इसका हमारा ऑप्शन है option C, money values of total national product for a given period. Which is related to banking reform, कौन सा बैंकिंग सुधार से संबंधित है। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए नरसिम्हा कमेटी, या ही इन्हें हम फादर ऑफ बैंकिंग रिफॉर्म भी कहते हैं। इस वीडियो में आज इतने ही क्वेश्चन करेंगे, पार्ट टू में हम इससे आगे कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको क्वेश्चन पसंद आए हो, सॉल्यूशन पसंद आया हो तो आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.